खेती संबंधित नई नई वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें व बगल की बेल आइकन घंटी भी बजा दें, जिससे खेती संबंधित नई नई वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहे। किसान भाइयों, आज की वीडियो में हम धानुका कंपनी के Kasu-B एंटीबायोटिक के बारे में जानकारी देंगे। सबसे पहले जानते हैं Kasu-B क्या है। धानुका का Kasu-B एक सिस्टमेटिक बैक्टीरिसाइड है और फंगिसाइड भी है। यह एंटीबायोटिक सिस्टमिक तरीके से कार्य करता है। इसका छिड़काव फसल में करते ही यह पौधे में तुरंत अवशोषित होकर तेजी से रोगों का नियंत्रण करता है। Kasu-B एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम बैक्टीरिसाइड व फंगिसाइड है। इसका छिड़काव करते ही ये पौधे में लगे बैक्टीरिया व फंगस के प्रोटीन बायोसिंथेसिस को रोकता है, जिससे बैक्टीरिया के विकास और प्रजनन में कमी आ जाती है। बात करते हैं Kasu-B का छिड़काव कौन-कौन सी फसल में किसान भाई कर सकते हैं। तो इसका छिड़काव मूंगफली की फसल, सोयाबीन की फसल, मिर्ची की फसल, धान की फसल, टमाटर की फसल, आलू की फसल, गोभी की फसल, अंगूर, सेब आदि फसलों में कर सकते हैं, जिसमें बैक्टीरिया व फंगस की समस्या आपको देखने को मिलती है। बात करते हैं कौन-कौन से फंगस और बैक्टीरिया को कंट्रोल करता है। तो मुख्य रूप से यह धान में ब्लास्ट को कंट्रोल करता है और बैक्टीरियल डिसीज जैसे स्कैब, लीफ स्पॉट जैसे बैक्टीरिया डिसीज को कंट्रोल करता है। Kasu-B के टेक्निकल की बात करें तो इसमें जो टेक्निकल होता है वह है कासुगामाइसिन तीन प्रतिशत एस एल फॉर्म में होता है। बात करते हैं इसके डोज की, तो 30 से 40 एम एल प्रति पंप के हिसाब से Kasu-B का छिड़काव किसान भाइयों को करना चाहिए। वहीं इसके कीमत की बात करें तो एक लीटर Kasu-B बाज़ार में आपको ग्यारह सौ रुपये के लगभग मिल जाता है। वहीं इसके पैकिंग साइज की बात करें तो बाज़ार में आपको 50 एम एल, ढाई सौ एम एल, पाँच सौ व एक लीटर के पैक में बाज़ार में उपलब्ध हो जाता है। धन्यवाद।